अस्सलाम वालेकुम aspirants, welcome back. So finally MPT की रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गई है और uh, मैंने सोचा कि अप्लाई करने का तरीका आपको मोबाइल के थ्रू बताया जाए कि आप मोबाइल से कैसे अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि जिनके पास लैपटॉप नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, उनको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, वो अपने मोबाइल के थ्रू अप्लाई कर सकेंगे। तो देर किस बात की है, चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने जाना है गूगल पे, ठीक है। गूगल पे जाके आपने टाइप करना है fpsc, इसकी जो website है ऑफिशियल, उसका टाइप हो F P S C dot G O V dot P K, इस पर आपने क्लिक करना है। मैं भी ये ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी ताकि ये टाइप भी ना करना पड़े, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे कि जस्ट कपल ऑफ सेकंड में आपके सामने website शो हो जाएगी। ये इसका फ्रंट पेज है। आपने इसमें क्या करना है कि ये थ्री डॉट्स जो हैं टॉप राइट पे, उस पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर देना है। आपके सामने अब ये पेज इस तरह से शो होगा। आपने यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है, ठीक है। अप्लाई ऑनलाइन करने के बाद ये जो सेकंड है mpt वाला, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे हमें रूल्स, सिलेबी, गाइडलाइंस, चलान फॉर्म, ये सारी चीज़ें मिल रही हैं, लेकिन अभी हमने आ, इन चीज़ों पे फोकस नहीं करना, ये नेक्स्ट video में देखेंगे। अभी न्यू यूज़र पे क्लिक करें, ठीक है। यहाँ पे आपने अपनी डिटेल्स देनी है। For example as per matric certificate आपने अपना नेम देना है। हम यहाँ पे एक नेम दे देती हूँ मैं, कसस अल मास। यहाँ पे आपने लॉगिन अपना देना है। लॉगिन वो कह रहे हैं कि कम से कम चार का होना चाहिए, तो let's say हम ये दे देते हैं। साथ इसके उन्होंने कहा है कि आप नंबर भी ऐड कर सकते हो, तो हम नंबर भी दे देते हैं। उसके बाद पासवर्ड का उन्होंने बोला है आप अपना पासवर्ड कुछ भी टाइप कर सकते हो। कंफर्म पासवर्ड करना है आपने, ठीक है। अगेन वही जो पासवर्ड आपने टाइप किया था अगेन टाइप कर देना है। उसके बाद आपने अपना ईमेल एड्रेस देना है। ईमेल एड्रेस आपका जो है वो मेक श्योर कि वो एक्टिव होना चाहिए, बिल्कुल ठीक होना चाहिए। तो मैं let's say ये ईमेल एड्रेस यहाँ पे दे देती हूँ, डॉट कॉम, जी मेल, सॉरी, ठीक है। यहाँ पे आपने अपने सी एन आई सी देने और यहाँ पे वो देख बता रहे हैं कि इस तरह से हो, यानी डैशेस वगैरह इंक्लूड हो। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ three six four zero one dash three four zero four zero two nine again dash one, ठीक है। अब यहाँ पे आगे आपने ये जो कोड आपके सामने है four three double seven eight, इसी पे क्लिक किया और सबमिट फॉर्म कर देना है। सबमिट आपने किया तो ये एक दफ़ा सबमिट हो चुकी है। अब आपके पास ये अगेन स्क्रीन आ गई। इसमें आप आपने सिंपली इसे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए वहाँ पे आप अपना जो लॉगिन दिया था लॉगिन दें, पासवर्ड आपने जो वहाँ पे टाइप किया था यहाँ पे वो पासवर्ड दें और लॉगिन कर लें। ये आपके सामने लॉगिन हो गया, ठीक है। ये हमें उन्होंने कहा कि welcome mass to competitive exam. आपने वो बता रहे हैं कि आपने क्या करना है कि अप्लाई फॉर CSS या क्रिएट अपडेट प्रोफाइल। हमने पहले वाले पे अगर क्लिक किया, click here to create your profile, बल्कि हम अप्लाई फॉर CSS कर लेते हैं। आप अपनी प्रोफाइल बनाने के लिए उन्होंने हमें सारा वो बताया हुआ है, ठीक है। और अपनी ये एप्लीकेंट डिटेल आपने ये सारी देनी है, एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन, ठीक है। यहाँ पे ये देखें कि आपने अपनी नेम देना है, फादर नेम देना है, डेट ऑफ बर्थ देनी है, फिर आपने date of issuance of domicile, अपना डोमिसल देना है, अपना रिलीजन बताना है, ठीक है। आपने अगर नॉन मुस्लिम है, अगर मुस्लिम है तो ठीक है, अगर नॉन मुस्लिम है तो आपने यहाँ पे बता देना है कि आप कौन सा सब्जेक्ट लोगे। लाइक इस्लामिक स्टडीज़ इसके वन ऑफ द सब्जेक्ट है जिसमें से एग्ज़ाम आता है, तो अगर वो नहीं, अगर आप सिविक्स एंड एथिक्स लेना चाहें तो वो ले सकते हैं। आपने अपना जेंडर बताना है, मैरिटल स्टेटस बताना है, ठीक है। अगर आप मैरिड हो तो आपने अपना हस्बैंड का या जो आपकी uh, जो भी लाइक वाइफ है उनका नेम दे देना है। उसके बाद आपने पोर्टल एड्रेस देना है कि जहाँ पे आपको कोई भी पोस्ट वगैरह आए तो आप वहाँ से रिसीव कर सको। देन आपने अपना परमानेंट एड्रेस देना है, जो भी आप जहाँ पे भी रहते हो, ठीक है, उसका एड्रेस दे देना है। आपने अपना डोमिसल बताना है, सिलेक्ट यहाँ से करना है कि कहाँ का आपका डोमिसाइल, let's say Punjab का है। उसके बाद ईमेल हमने पहले ही दे दिया था। आप अपने अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे देना है, जो है ये चीज़ कंपलसरी नहीं है, ये जिस पे स्टेरिक लगा होता है ये चीज़ मैंडेटरी होती है कि लाजमी आपने फिल करना है, इन पे ना भी करें तो it's fine. C N I C number, उसके बाद एज रिलैक्सेशन अगर आप क्लेम कर रहे हो तो आपने उसका बताना है कि आप क्यों कर रहे हो। इनके लिए ये government employee, armed forces, scheduled caste, Buddhist community, Azad Kashmir, Gilgit Baltistan, recognise tribes of Balochistan, residents of tribal areas and disabled candidate, इनके लिए एज रिलैक्सेशन है। ये थर्टी प्लस वो चली जाती है ना टू इयर्स की, तो आपने देख लेना है, अगर आपने आ, करनी है यहाँ पे अप्लाई तो वो कर दिए आप, ठीक है। उसके बाद आपने ये डिसिप्लिनरी एक्शन जो है कन्विक्शन यहाँ पे आपने नो कर देना है, ठीक है। नो या येस आपने जो भी यहाँ पे चूज़ करना है एज़ पर योर प्रेफरेंस, आपने यहाँ पे वो क्लिक कर लेना है, ठीक है। करने के बाद ये नीचे आपको सेव का यहाँ पे ये जो नज़र आ रहा है सेव पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ पे ये जो पूरा ना एप्लीकेंट डिटेल ये पूरा आपने फिल करना है, ठीक है। आपने एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन जब पूरा कर लेना है तो उसके बाद ठीक है यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा अपलोड फ़ोटो, आपने फ़ोटो अपलोड करनी है अपनी, ठीक है। फ़ोटो अपलोड करने के बाद आपने क्या करना है कि एजुकेशन वाला जो सेक्टर है ये वाला ये वाला आपने कंप्लीट फिल करना है, ठीक है। उसके बाद ये जो यहाँ पे डिसेबल्ड कैंडिडेट्स, अगर डिसेबल्ड हैं तो उसके लिए आपने वो फिल कर देना है, ठीक है।
आप एक फिल करेंगे, सेव करेंगे तो नेक्स्ट पे वो ऑटोमेटिकली भी आपको ले जाएगा, ये चीज़ आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो देन आपने अगर अपनी प्रोफाइल चेक करनी है तो इस तरह माय प्रोफाइल पे जो क्लिक करके आप जो है उसे देख सकते हो। ये आपकी इस तरह से जो प्रोफाइल है वो पूरी क्रिएट हो हो जाएगी, आपने सारी डिटेल्स दे देनी है, ठीक है। मुझे क्योंकि अप्लाई नहीं करना है तो मैं यहाँ पे ये फिल नहीं करूँगी, लेकिन आप देख लें अगर आपको करनी हो। उसके बाद आपने क्या करना है कि एप्लीकेशन हिस्ट्री देखनी हो, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिला हुआ है चेंज पासवर्ड, अगर पासवर्ड आपने चेंज करना है तो आप पासवर्ड चेंज कर सकते हो, लॉग ऑफ भी कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। और आ, उसके बाद क्या करना है आपने कि यहाँ पे अप्लाई फॉर CSS लिखा हुआ है, आपने competitive examination CSS 2024 mpt, इस पे ये जो अप्लाई लिखा हुआ है आपने इस पर क्लिक करना है, ठीक है। ये अभी आपके पास ये आ रहा है ना कि you have not created your profile, तो पहले इसीलिए मैंने आपको बताया था कि प्रोफाइल आपने किस तरह से बनानी है। आपने पूरी प्रोफाइल क्रिएट करने के बाद सिंपली आप जब इस पर क्लिक करोगे तो नेक्स्ट आपके पास जो है यहाँ से अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इजी से स्टेप है। आई होप कि आपको इन चीज़ों की समझ आ गई होगी। अगर किसी भी स्टेप पे जाके कहीं भी इशू होता है तो आप फ़ौरन मुझसे कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकती हो। मैं आपको ट्राई करूँगी कि विद इन टेन आवर्स, उससे भी कम टाइम में आपको रिप्लाई कर दूँ, ठीक है। बाकी आपने टेंशन नहीं लेनी है, अभी ट्वेल्व सितंबर तक का टाइम है, अगर कोई मसला होता भी है तो हम मिल के उसे तब तक रिजॉल्व कर लेंगे, ठीक है। आई होप कि इन चीज़ों की समझ आ गई होगी और बाकी चलान फॉर्म की और बाकी जो चीज़ें हैं वो भी मैं आपको नेक्स्ट video में बताती हूँ। Thank you.